पर्मार राजा उदया दित्य ने बनवाया था उदयापूर दिदी सामे स्थीत निलकंटेश्वर महादेव मंदीर। उदया दित्य यहां के सासकते। उनकी राज़तानी होने के कारण। इसका नाम उदयादिता नगर था जो बाद में उदयापूर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। गंजबा स्वधा तासिल मुख्याले से मात्र 16 किलो मिटर की दूरी पर स्थीत। उदयापूर का यह विशाल प्राचिन मंदीर। पहाडियों की तलहटी में स्थीत होने के कारण। बारिस के दिनों में देखने लायक होता है। आस्था और सिल्प का बेजोड नमुना है यह सिवालाई। विदीसाज जिले के उदेपूर में स्थीत। निलकंठेसवर मादेव। मंदीर में रोज सुर्य केरणा पिसेक होता है। सुरज की पहली किरण। मंदीर के गर्ब ग्रुम में स्थीत सिवलिंग पर पड़ती है। मंदीर का वास्तु कुछ इस प्रकार का है कि भोर की पहली किरण वेद साला, मंडप और ग्रव कर्ब ग्रुम में छोटे से दरवाजे को चीरती हुई भगवान पोलेनाथ की सिवलिंग पर पड़ती है। जैसे सुर्य देव उदे के साथ ही पोलेनाथ को प्रणाम कर जग म उजियारा फेलाने की इजाज़त मांगते हो। मुख्य सिवलिंग पर पितल का आवरान चड़ाया गया है जिसे विशेश मुकों पर चल अरपित करने और दसन के लिए अलग पीक रख दिया जाता है। मंदीर में सिवलिंग के पास ही देवी पारवती की प्रतिमा भी सताब्दी में बनाया गया उदयवपुर का निलकंठेश्वर मंदीर पगवान सीव को समर्पित है। यहां मंदीर आस्ता और सिल्फ का बेजोड नमुनाया गगन चुबी सिखर, नायब सिल्फ और गर्भ ग्रुव में विशाल सिवलिंग के दर्षन करने यहां स्रावन लाखो दर्सनार्थी पहुचते हैं। गंजबा सोधा के पास्थी चोटे से का उदयवपुर में पगवान सीव का यहां विख्यात मंदीर। उदयवपुर महादेव के नाम से भी जाना जाता है। मंदीर के प्रांगण में एक वेटसाला भी है। पर्मारोक की राजतानी धार से दूर उदयवपुर में निर्मिथ यहां मंदीर। उनकी सुदूर राज्य की सिमाव को भी तसानतज है। मंदीर के सिखर समकालिन चंदेल राजा उत्वारा निर्मित खजुराओ मंदीर से समानता रखते है। निलकंठेसवर मंदीर में मंडप के साथ ही इस मंदिर की उचाई 51 फीट है इसकी दिवारों के निचे से उपर तक जो नकासी है उनमें हिंदू देवी देवताओं के चित्र अंकित है निलकंठेस्वर महादेव मंदिर प्रदेश के विश्रो विख्यात खजुराओं मंदिर की श्रेणी में आता है मंदिर का नकसा हर खंड पर अंकित है पत्थरों पर तरासे गए इन छोटे छोटे खंडों को चोड़कर मंदिर का गर्प क्रू बनाया गया है कुमबच के निचे लगे हर खंड में मन्दीर का पूरा नक्सा अंकित दिखाई देता है इसमें सहजी अंदाजा लग चता है कि मन्दीर चमिन से कितना उपर और कितना नीचे है कर्प-क्रू के दोनों और गंगाय यम्ना मानव रूप में उतकिन दिखाई देती है जो मंदीर में प्रविश्य पूर्व आत्मिक सुद्धता की और संकेत करती है मंदीर के चारो और दिकपाल देवी देवताव की प्रतिमाओं का अंकन है दुर्गा प्रतिमाय, गणेश्ट प्रतिमाय, ब्रह्मा और विष्णु की प्रतिमाय भी यहां सुपाय मान है सीव के गणों की प्रतिमाय भी प्रविस्त्वार पर मौजुद है जग जग कुंगराले बाल, उपरी हुई आखे और बड़े पेट वाले भारवाही यक्स अपने कंदों पर सारा पार उठाय स्थम्पों पर नजर आते है मंदिर करिब 8 पीट उचा विसाल सीवलिंग स्थापी थे सीवलिंग प्लीत पिक्तल के बड़े कवच से ढका रहता है कवच को वर्ष में एक दिन महासिवरात्री पर अभिसे के लिए हटाया जाता है इस कवच का निर्मान ग्वालियर रियासत के महराजा जीवा जीराव सिंधिया ने कराया था महासिवरात्री पर कई गड़े दूद और जल स्रदलू चड़ा थे लेकिन यहाँ पानि कहा जाता है यहाँ रहस्या आज तक कोई पता नहीं लगा सका पानि का निकास पूरा वेग्नियानिक डंग से बनाया गया है यहाँ विदीसा सागर पोपाल से सडंग मार्क से आराम से पहुचा जा सकता है यहाँ पर हमारी वीडियो करते हैं पतम करते हैं और हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना पुलिएगा और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबा दीजिएगा